हेलो फ्रेंड, तो आज मैं हंड्रेड परसेंट नेचुरल आम की घर पे आइसक्रीम बनाने वाले हैं, जो बड़ों बच्चों सबको आजकल गर्मी में ये फेवरेट है फ्रेंड। तो यहाँ पर क्यों नहीं हम घर पे ही बनाएं, एकदम हंड्रेड परसेंट नेचुरल घर का हमारा आम का बना हुआ आइसक्रीम बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होता है फ्रेंड। तो आप वीडियो को फुल देखिएगा और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक जरूर करिएगा। यूट्यूब चैनल पर देख रहे होंगे और चैनल पर पहली बार आए होंगे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर दीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट्स करके जरूर बताइएगा आपकी मेरी आज की रेसिपी कैसी लगी। तो यहाँ पर देखिए उसके लिए मैं एक के जी आम ले ली हूँ। तो ये सिंदूरीवा आम है फ्रेंड, यहाँ पर मिक्स है आम। तो मैं ये तीन चार जो ली हूँ ये सिंदूरीवा है और एक बड़ा सा था तो वो दूसरा आम था। तो यहाँ पर ये काफ़ी मीठी आम थी, मैंने पहले टेस्ट किया था, एक दो हम लोग खाए थे तो ये वाला काफ़ी मीठी थी। और दूसरी वाली थी वो अंदर से थोड़ा सा ना वो ग्रीन ग्रीन सा निकला था, ऊपर से तो येलो था लेकिन अंदर से ग्रीन निकला था, हल्का सा वो खट्टापन था। तो मैं यहाँ पर सिंदरीवा आम ले ली हूँ और एक वो बड़ा वाला भी बचा था उसको भी मैं यहाँ पर काट कर ली हूँ। तो यहाँ पर देखिए सारे आम का पल्प मैं निकाल ली हूँ। टोटल एक के जी हमारा है आम। अब इसको मैं क्या करूँगी फ्रेंड, यहाँ पर एक मिक्सी जार ले ले रही हूँ और इसमें हमें डाल देनी है। तो यहाँ पर देखिए डाल करके, और इसमें हमें ना ही तो दूध डालनी है, ना ही तो पानी डालनी है, ना चीनी डालनी है फ्रेंड। बस इसी तरह से हमें बिना किसी चीज़ के ग्राइंड कर लेना है, बिल्कुल फाइन ग्राइंड कर लेना है। अगर आपको लग रहा है कि इसमें थोड़ा बहुत लम्स है तो आप क्या करें ना, इसको छन्नी से थोड़ा सा छान लें। बट मैं यहाँ पर देख रही थी तो बिल्कुल लम्स वगैरह नहीं था, तो मैं इसको छानी नहीं हूँ, डायरेक्ट इसको हम वापस अब इसी बर्तन में निकाल लेते हैं। यहाँ पर देखिए सारा मैं निकाल ले रही हूँ। और फ्रेंड आपसे एक बार फिर से याद दिलाती हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक करना आप लोग भूल जाते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। यहाँ पर मैं 200 ग्राम ले ली हूँ फ्रेश क्रीम फ्रेंड, तो मार्केट वाला है क्रीम। यहाँ पर देखिए इस डब्बे से मैं निकाल करके दो घंटा के लिए ना मैं फ्रिज में रख दी थी। इसको बिल्कुल आपको ठंडा कर लेना है, चिल्ड कर लेना है, चिल्ड क्रीम ही आपको चाहिए। और एक मैं यहाँ पर बर्तन में मतलब कढ़ाई में मैं बर्फ़ वाला पानी रख दी हूँ, थोड़ा सा आइस क्यूब भी डाल दी हूँ और इसके ऊपर से मैं एक कटोरा डाल दी हूँ। अब मैं क्या करूँगी, क्योंकि गर्मी काफ़ी पड़ रही है फ्रेंड, तो इसको हमें ठंडा करना ज़रूरी है। जो क्रीम था ना ऊपर ऊपर का, हम यहाँ पर एक क्रीम निकाल लेंगे और अंदर का जो थोड़ा बहुत जो पानी जैसा दिख रहा है उसको हम नहीं लेंगे। इससे क्या होगा ना कि आइस क्रिस्टल जम जाती है अगर आप ये पानी वाला ले लीजिएगा तो। तो बस ऊपर का ही हमें इस तरह से ले लेना है। तो यहाँ पर देखिए सारा मैं निकाली हूँ। अगर आपके पास इस तरह के हैंड मिक्सर है तो इससे आप फेंट लीजिए, और नहीं तो अगर आपके पास इलेक्ट्रॉनिक वाला जो आता है ना हैंड ग्राइंडर वो है तो उससे कम टाइम लगता है। आप किसी से भी कर सकते हैं, इससे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगेगा उससे थोड़ा कम लगेगा। तो मेरे पास ये था इलेक्ट्रॉनिक वाला हैंड ग्राइंडर, तो मैं इसी से मिक्स करूँगी और इससे बहुत कम टाइम लगता है फ्रेंड, बट हो जाएगा दोनों से। लेकिन हाँ, आपको थोड़ा सा अंदर से ना ठंडा कुछ रखने पड़ेगा, आइस का क्यूब में रख लीजिए। यहाँ पर देखिए इसको मैं इस तरह से फेंटूंगी, इसको ठीक थोड़ा करना है। तो यहाँ पर देखिए ये थोड़ी देर में ही ठीक हो जाती है इस तरह से, बहुत कम टाइम लगती है इससे, और उससे आप करेगा थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन दोनों से हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा ये आपको डबल क्वांटिटी में दिखने लगा होगा। तब हम इसमें क्या करेंगे फ्रेंड, यहाँ पर मैं 200 ग्राम चीनी लेकर के ना पीस ली थी, तो इसका हम पाउडर डाल दे रहे हैं। इसमें धीरे धीरे करके डालते जा रहे हैं और इसको हम इस तरह से फेंटते जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए इसी तरह से हमें फेंट लेना है। और जो आम का पल्प मैं निकाली थी ना फ्रेंड, उसे हम अभी फ्रीज में रख दिए हैं तब ताकि वो थोड़ा ठंडा हो जाए। तो यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छी तरह से फेंट लिए हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं जो आम का पल्प था उसको मैं फ्रिज से निकाल करके ले आई हूँ और इसको हम इसके अंदर डाल देते हैं। वीडियो को फुल देखिएगा फ्रेंड, बहुत ही घर में अच्छा आइसक्रीम बना पाएंगे आप इस तरह से अगर बनाइएगा तो। तो यहाँ पर देखिए मैं थोड़ा सा ना बचा ली हूँ यहाँ पर, मतलब थोड़ा सा मैं किस चीज़ के लिए बचाई हूँ आप, आपको मैं बाद में दिखाती हूँ मैं किस लिए बचाई हूँ। अब हम इसको भी साथ में फेंट लेते हैं थोड़ी देर के लिए। तो यहाँ पर देखिए अच्छी तरह से इसको बिल्कुल आपको फेंट लेना है। तो यहाँ पर देखिए बहुत कम टाइम लगता है इसे फेंटने में फ्रेंड, तो एक मिनट में ये तैयार हो गया फेंटा करके। मतलब आम और चीनी डालने के बाद एक मिनट और मैं इसको फेंट ली हूँ। दो तीन मिनट के लिए मैं पहले फेंटी थी क्रीम को। यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरह से फेंटने के बाद आपको कोई सा भी एक कंटेनर लेना है जिसमें आपका अच्छी तरह से उसका ढक्कन बंद हो जाए, उसमें हवा नहीं, एयर नहीं जाना चाहिए उसमें, नहीं है तो क्या होगा फिर आइस क्रिस्टल जम जाती है। कैंडी आइसक्रीम बनाना तो बहुत आसान है फ्रेंड, लेकिन ये बनाना बहुत थोड़ा सा मुश्किल होती है, लेकिन आप वीडियो को फुल फॉलो कीजिएगा ना तो आपको बहुत अच्छा बनेगा। तो यहाँ पर देखिए इसको अच्छी तरह से मैं ढक्कन बंद कर देती हूँ। वेजिटेबल वाला हमारे पास डब्बा था तो उसी में रख ले रही हूँ। आपके पास कोई सा भी है डब्बा वगैरह जिसमें मतलब अच्छी तरह से बंद हो जाता है ढक्कन, वो रख लीजिए, उसी में डालिए। अब इसको हम सात से आठ घंटा के लिए फ्रीजर में रख देंगे और मैं सात से आठ घंटा के लिए रख देती हूँ। बाद में फिर मैं आपको दिखाती हूँ कैसा बना। यहाँ पर जो थोड़ा सा मैं पल्प बचा करके रखी थी, इसको मैं कुछ ड्रिंक बनाने वाली हूँ फ्रेंड, क्योंकि किचन में काफ़ी गर्मी अभी लग रही थी तो मेरे को ठंडा ठंडा कुछ पीने का मन कर रहा था। तो यहाँ पर मैं इसमें अपना जितना मीठा बनाना है उस हिसाब से मैं चीनी डाल दी हूँ और थोड़ा सा इसको हमें पकाना है। तो यहाँ पर मैं गैस जला ली हूँ और इस कढ़ाई को मैं गैस पर चढ़ा दी हूँ और इसको थोड़ी देर के लिए मैं पका लेना है। एक से दो मिनट के लिए देखिए मीडियम फ्लेम में चढ़ा करके पका ले रही हूँ। तो यहाँ पर ये पक गई है बहुत अच्छी तरह से, चीनी भी घुल गई है और थोड़ा कलर भी चेंज हो गया। यहाँ पर मैं गैस को बंद कर देती हूँ। अब इसको हमें ठंडी कर लेनी है। तो यहाँ पर मैं ना बाहर आ गई थी पंखे के हवा के नीचे, क्योंकि काफ़ी गर्मी किचन में लग रही थी। यहाँ पर देखिए ठंडा होने के बाद थोड़ा इसका कलर भी चेंज हो गया और ठीक भी हो गई और ज़्यादा। अब मैं क्या करूँगी, इसमें से मैं इसको मैं डाल रही हूँ बिल्कुल ठंडा पानी। तो यहाँ पर फ्रिज से मैं निकाल रखी हूँ और इसको हमें एक बार इसको चला लेना है इस तरह से। देखिए फेंट लेते हैं इसको।
थोड़ा सा ज़्यादा थिक लग रहा है, थोड़ा सा और हम इसमें पानी डाल रहे हैं इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे बहुत ही अच्छा ठंडा सा ये माजा बन करके तैयार हो गया फ्रेंड। तो हम घर पे माजा भी बना लिए हैं पीने के लिए। तो यहाँ पर देखिए ये मैं निकाल रही हूँ पीने के लिए। तब हम इसको पीने वाले हैं। मेरा बेटा भी हाथ मार रहा था पीने के लिए, तो मैं फिर दो गिलास में मैं बनाई थी, तो एक उसको दी थी, एक मैं पीती थी। वो उसने दोनों मतलब ले रहा था देखिए, तो मैं एक रख ली थी, एक उसको दी थी। तो बहुत ही अच्छा घर पे हमारा होममेड माजा बन गया फ्रेंड आम का। और ये सात से आधे घंटा के बाद मैं आपको दिखाती हूँ आइसक्रीम। तो यहाँ पर मैं ओपन करती हूँ डब्बा को, आपको फिर से याद दिला देती हूँ फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया कीजिए। यहाँ पर देखिए हम निकालते हैं अब इसको इस तरह से। तो मैं यहाँ पर कप में निकाल रही हूँ, बच्चों को कप में काफ़ी अच्छा लगता है। तो उन लोग जो आइसक्रीम खाते हैं ना, कप में धोकर रख देती हूँ, क्योंकि इन लोग काफ़ी अच्छा लगता है इसमें खाना। तो मैं दोनों बच्चे के लिए कप में निकाली हूँ और बाकी मैं इस तरह से निकाल करके थोड़ा सा ऊपर से ना मैं ड्राई फ्रूट गार्निशिंग कर रही हूँ। पिस्ता थोड़ा सा मैं क्रश कर ली थी, ऊपर से डाल दी थी। काफ़ी अच्छा लगता है देखने में। I hope आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी हो फ्रेंड। अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कीजिएगा और कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और वीडियो की एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।